संघ पर बयान देकर फंस गए J. P. Nadda, सरकार और संगठन हर जगह से होगी छुट्टी। Modi सरकार में J. P. Nadda को नहीं बनाया जाएगा मंत्री, जल्द ही bjp अध्यक्ष पद भी छीनने की हो गई तैयारी। J. P. Nadda करीब पांच साल से bjp के अध्यक्ष हैं। पार्टी में उनकी तूती बोलती है। pm modi के बाद पार्टी में सबसे ज्यादा दबदबा J. P. Nadda का ही दिखाई देता है। लेकिन चुनावों के दौरान J. P. Nadda ने एक बयान दिया था और अब ये बयान J. P. Nadda पर बहुत भारी पड़ता दिखाई दे रहा है। नड्डा ने कहा था कि bjp को RSS की कोई जरूरत नहीं है, bjp मजबूत पार्टी है, वो अपने फैसले लेने में सक्षम है, हमें संघ की जरूरत नहीं है। नड्डा के इस बयान को संघ ने अपने ऊपर बड़ा हमला माना था और तभी से संघ की नाराजगी की खबरें सामने आ रही थी। सबसे बड़ी तो बात ये रही कि नड्डा ने अपने बयान पर कभी सफाई तक नहीं दी, जिसके बाद माना गया कि उन्होंने जो बयान दिया था वो सही था और उस पर वो कायम भी हैं। इसके बाद से ही संघ प्रमुख Mohan Bhagwat की तरफ से नड्डा को किनारे लगाने की तैयारी शुरू हो गई और जैसे ही लोकसभा चुनाव परिणाम सामने आए वैसे ही संघ ने bjp पर दबाव बनाना शुरू कर दिया। दरअसल लोकसभा चुनाव में bjp की तिरसठ सीटें घट गई हैं और संघ ने इसके पीछे bjp की गलत रणनीति को जिम्मेदार माना है और अब नड्डा को किनारे लगाने की तैयारी शुरू हो गई है। दरअसल इस बार bjp की सीटें कम होने के पीछे जो कारण माना जा रहा है उसमें गलत टिकट वितरण भी बड़ा कारण माना गया है और टिकट वितरण को लेकर संगठन की सिफारिश पर सबसे ज्यादा जोर था, यानी टिकट वितरण में सबसे ज्यादा नड्डा की रिपोर्ट को ही अहमियत मिली थी। लेकिन जब सीटें घटी तो कहीं ना कहीं J. P. Nadda को जिम्मेदार माना गया। संघ तो पहले से ही नाराज था और अब pm modi से समर्थन भी नहीं मिला तो नड्डा को पूरी तरह से किनारे कर दिया गया है। संघ की नाराजगी के चलते नरेंद्र Modi अब अपनी सरकार में J. P. Nadda को शामिल नहीं कर पा रहे हैं, जबकि नड्डा Modi सरकार के पहले कार्यकाल में मंत्री थे। दूसरे कार्यकाल में उन्हें इसीलिए मंत्री नहीं बनाया गया क्योंकि उनके पार्टी उन्हें अध्यक्ष पद देने का प्लान बना चुकी थी। अब J. P. Nadda से अध्यक्ष पद छीनने की तैयारी पूरी कर ली गई है। नड्डा दो महीने के अंदर अध्यक्ष पद से हटा दिए जाएंगे। ऐसे में दावा किया जा रहा था कि उन्हें मंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन अब उन्हें ना तो मंत्री पद मिल रहा है और ना ही अध्यक्ष पद पर वो सलामत दिखाई दे रहे हैं। जबकि इससे पहले 2014 के लोकसभा चुनाव के समय bjp के अध्यक्ष राजनाथ सिंह थे। पार्टी ने दो सौ बयासी सीट जीती थी। पहली बार bjp ने अपने दम पर सरकार बनाई थी। जब सरकार बनी तो राजनाथ सिंह को कैबिनेट मंत्री बनाया गया, गृह मंत्रालय दिया गया था। 2019 में अमित शाह bjp के अध्यक्ष थे। bjp की सीटों की संख्या दो सौ बयासी से बढ़कर 303 हो गई। शाह को इसका इनाम भी मिला। चुनावों के बाद उन्हें कैबिनेट मंत्री भी बनाया गया था और शाह को भी गृह मंत्रालय ही मिला था। लेकिन 2024 में J. P. Nadda के अध्यक्ष रहते हुए bjp ने चुनाव लड़ा। चुनाव में bjp की सीटों की संख्या तिरसठ कम होकर 240 रह गई।
ऐसे में नड्डा को इनाम की जगह सजा दिए जाने की तैयारियां अब शुरू हो गई हैं। उन्हें मंत्री पद भी नहीं मिल रहा और अध्यक्ष पद तो जाने वाला ही है। रही सही कसर संघ पर दिए उनके बयान ने पूरी कर दी है। ऐसे में pm modi भी संघ को अपने साथ रखने के लिए J. P. Nadda को किनारे लगाने की तैयारी में है, क्योंकि अगले पांच महीने में महाराष्ट्र, झारखंड और हरियाणा के साथ ही केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा चुनाव होने हैं और इन चुनावों में bjp को RSS की जरूरत है। दूसरी तरफ J. P. Nadda के पार्टी अध्यक्ष रहते हुए जिस तरह से bjp की सीटें घटी हैं, उससे साफ है कि उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिलेगी।